Hello friends, welcome my YouTube channel. आप लोग देख रहे हो Masterchef और आज हम लोग बनाएंगे Chicken Moroccan kebab। बहुत ही स्पेशल रेसिपी है, तो प्लीज़ वीडियो के लास्ट तक बने रहना। आप अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो सबसे पहले इसमें नॉर्मली आपको दो मसाले बनाने पड़ेंगे, एक दही से बनेगा और एक क्रीम से बनेगा। एक में जो इस मस कबाब को जो हम लोग ग्रिल करेंगे और दूसरा जो क्रीम का जो मसाला रहेगा उसमें हम लोग इसको पकाएंगे। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप लोग देख सकते हो अपनी स्क्रीन पर कितना फेमस, बहुत ही फेमस रेसिपी है। तो वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना इस, इस रेसिपी को, क्योंकि ये बहुत कम रेसिपी यूट्यूब पर आपको देखने को मिलेगी। तो आ, हमको इसको घर पे बनाना है तो वो कैसे बनाए, तो काफ़ी लोग कमेंट करते हैं सर घर पे हम लोग कबाब कैसे बनाए। तो आप ये ग्रिल बाय कर सकते हो, आपको अमेज़न पे भी मिल जाएंगी और जहाँ पे restaurant का सामान मिलता है वहाँ पे भी आपको मिल जाएगी। आप लोग देख सकते हो अपनी स्क्रीन पर, इस तरीके से आप कबाब भी बना सकते हो इस पर। तो Moroccan kebab के लिए हमको लगेगा ये ब्रेस्ट पीस। तो इस ब्रेस्ट पीस को हम लोग एक शेप देंगे, एक कट, इसका कटिंग करेंगे एक शेप में, और जो इसका वेस्टेड पीस होता है, जो एक्स्ट्रा पीस होता है, उसको निकाल देंगे हम लोग। और इस तरीके से हम लोग इसको शेप दे देंगे। और जो वेस्टेड है ये भी हमारे काम का है, इसको भी हमने यूज़ करना है। देख, आप देख सकते हो इस तरीके से हमने इसका जो एक्स्ट्रा पीस है वो निकाल देना है हमने, और इसमें एक होल कर देना हमने। होल, एक छोटा सा होल करना है जिससे आर पार ना नहीं होना चाहिए और एकदम बराबर होना चाहिए, कीमा आपका बाहर नहीं निकलना चाहिए। अभी हम लोग इसमें कीमा स्टफिंग करेंगे, मतलब कि इसके अंदर कीमा भरेंगे हम लोग। इस तरीके से आप इसको होल कर सकते हो, आप लोग देख सकते हो। जो एक्स्ट्रा पीस है अब, अब हम लोग इसका, अब हम लोग इसका कीमा बना लेंगे। ये जो है ना, इसका हम लोग कीमा बना लेंगे और इसमें सिर्फ नमक डाल के इसको बॉईल कर लेंगे। सिर्फ नमक डालना, उसके अलावा कुछ नहीं डालना अपने। सिर्फ नमक डाल के इसको बॉईल कर लेंगे और पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, एकदम ड्राई होना चाहिए। इस तरीके से आपने इसका एकदम फाइन करके कीमा बना लेना। तो सबसे पहले हम लोग बनाएंगे दही का मसाला। वो दही का मसाले के लिए मैंने सौ, सौ एम एल, सौ ग्राम दही लिया, उसमें हाफ स्पून डाला मैंने गार्लिक जिंजर पेस्ट, थोड़ा सा सॉल्ट, रेड चिल्ली पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और थोड़ा सा ऐड करूँगा मैं इसमें गरम मसाला। अब मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ हाफ स्पून food कलर। अगर आप डालना चाहो तो डाल सकते हो, स्किप करना चाहो स्किप भी कर सकते हो। ये मैं कलर लाने के लिए इसमें food कलर यूज़ कर रहा हूँ। थोड़ा सा मैं डालूँगा इसमें Cooking ऑयल। अब इसको अच्छे से हम लोग मिला देंगे, एकदम फाइन करके इसको अच्छे से आपने मिला लेना है इस तरीके से।
आप लोग देख सकते हो, ये हमारा मसाला जो है रेडी हो गया। अब इसमें हम, इस मसाले में हम लोग मुरक्कन का जो हमने स्टेप वो किया था, उसको हम लोग इसमें ग्रिल करेंगे। तो सबसे पहले हमने जो कीमा है वो हमारा रेडी हो चुका है। अब हम लोग इसके अंदर कीमा ऐड कर देंगे, स्टफिंग कर देंगे कीमे को। इस तरीके से हम लोगों ने कीमा भर लेना है अच्छे से। जितना आए इतने भरना, ज़बरदस्ती नहीं करना कि ज़बरदस्ती करके इसको फाड़ दो आप, नहीं ऐसा नहीं करना। देखो इस तरीके से हमने भर लेना है इसमें कीमा। अब जो ये मसाला है हमारा दही का, इसमें हम लोग इस तरीके से इसको डुबो देंगे और इसको ग्रिल कर लेंगे हम लोग। देख सकते हो आप, एकदम प्यार से करना है, इसमें कोई ज़बरदस्ती नहीं करना। अगर वीडियो पसंद आ रही तो वीडियो को लाइक कर दो और एक एक दो शेयर मार दो फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, जहाँ भी आप शेयर करना चाहो शेयर कर सकते हो। और इस तरीके से हम लोग इसको ग्रीन कर देंगे। करीबन इसको पाँच से छः मिनट को तक हम लोग इसी तरीके से इसको पकाएंगे। और जब आपको लगे कि हाँ एक साइड से हो गया तो इसको चेंजिंग भी करते रहना, आपने बीच बीच में इसको चेंजिंग भी करते रहना इस तरीके से। देख सकते हो पाँच से छः मिनट लगेगा जब तक इसका अच्छे से ऊपर से थोड़ा सा कलर ब्राउन ना हो जाए, जब तक आपने इसको पकाना है या आपको लगे कि हाँ chicken पक गया हमारा, जब तक इसको हमने अच्छे से पकाना है। आप लोग देख सकते हो। अगर आपको कुछ पूछना है तो मेरा इंस्टाग्राम आईडी भी है masterchef Indian08, आप इंस्टाग्राम पे जाके पूछ सकते हो। जो जिस जिस नाम से मेरा YouTube channel है उसी नाम से मेरा इंस्टाग्राम आईडी भी है, आप देख सकते हो। ये हमारा लगभग Moroccan kebab रेडी हो गया। अब हम लोग इसको निकाल लेंगे। तो मैंने ये चार स्पून क्रीम लिया है। अब हम लोग क्रीम का मसाला बनाएंगे। चार स्पून मैंने क्रीम लिया है, उसमें वन वन एंड हाफ इसमें मैंने चीज़ डाला ग्रेट किया हुआ। क्रीम आपका गाढ़ा होना चाहिए, पतला बिल्कुल भी नहीं चाहिए। मसाले में ऐड करेंगे सॉल्ट, वाइट पेपर, इलायची पाउडर, ग्रीन इलायची पाउडर पाउडर हाफ स्पून ज़रूर डालें, इससे इसका खुशबू अच्छा आएगा कबाब का। अब डालूंगा मैं इसमें हाफ स्पून अजवाइन। अजवाइन आपने ज़रूर डालना है, लाजमी है, इसमें अजवाइन का ही फ्लेवर होता है, अजवाइन ज़रूर डालना। अब मैं इसमें food कलर डालूंगा येलो, पहले रेड डाला था, अब ये डालूंगा मैं येलो। और थोड़ा सा मैं इसमें ऐड करूँगा रोज़ वाटर, खुशबू के लिए इसमें ऐड करूँगा मैं रोज़ वाटर। आप लोग देख सकते हो ये रोज़ वाटर है। अब हम लोग इसको अच्छे से मिला देंगे, इस तरीके से अच्छे से मिला देंगे। और फिर पहले मैंने रेड कलर यूज़ करा, फिर से मैं बता रहा हूँ, फिर लास्ट में मैंने येलो कलर, और पहले दही से बनाया था, ये वाला मसाला मैंने क्रीम से बनाया है। तो इसको अच्छे से मिला लेंगे, टेस्ट कर लेंगे कि नमक बराबर है या नहीं। अजवाइन लाजमी आपने अजवाइन डालना है, इसी का वो होता है। जो हम लोगों ने जो मुरक्कन का जो कबाब था वो जो ग्रिल किया था उसको हमने इस तरीके से दो भाग में काट लेना है। तो अब हमको फॉइल चाहिए, दो फॉइल, आप तीन भी यूज़ कर सकते हो, मैं इसमें दो फॉइल यूज़ करूँगा। आपको लगे कि मसाला बाहर निकल रहा है तो आप तीन भी, तीन इसका तीन, आप तीन भी यूज़ कर सकते हो। तो मसाला आपने इस तरीके से सबसे पहले फॉइल पे आपने मसाला डालना है इस तरीके से।
अब दोनों पीस को लाके आपस इस तरीके से आपस में जोड़ देना है आपने। अब इसके ऊपर से फिर से आपने मसाला डालना है इस तरीके से, हाथ से, स्पून से, जैसे भी आप डालना चाहो इस तरीके से अच्छे से मसाला डालना है। आपका कबाब जो है अच्छे तरीके से उसमें डूब जाना चाहिए, इस तरीके से आपने मसाला डालना है। अब इसको नॉर्मली फोल्ड कर देना आपने, आप लोग देख सकते हो इस तरीके से फोल्ड कर देना है आपने, इस तरीके से फोल्ड कर लेना अच्छे से टाइट करके, जिससे कि मसाला बाहर ना निकले। एक दो बार करोगे तो आपकी समझ में आ जाएगा कि इसमें वो क्या। तो अभी हम लोग ग्रिल पर रखेंगे तो मैं डबल कर रहा हूँ, आप तीन भी कर सकते हो, आपको जितना जो भी अच्छा लगे आपको वही कर सकते हो आप। अब मैंने इसको फिर से फोल्ड कर देता हूँ इस तरीके से। फिर हम लोग जाएंगे अपनी ग्रिल पे, सिगड़ी पे जाएंगे और इसको हमने पकाना है कम से कम नहीं तो पंद्रह से अठारह मिनट के बीच, पंद्रह से अठारह मिनट के बीच में हमने इसको रब पकाना है और इसको घुमाते रहना, अपने घुमाते रहना है। और ये जब हमारा जब पंद्रह मिनट हो जाएगा तो फॉइल एकदम गर्म हो जाएगा। तो हमारा ये पंद्रह मिनट हो गया, मैंने कट कर दिया पंद्रह मिनट, देख सकते हो आप एकदम गर्म है ये। और सबसे पहले हम जो इसका ऊपर का जो फॉइल था, एक्स्ट्रा फॉइल था, मैं उसको खोल देता हूँ और थोड़ा सा मसाला इसका बाहर निकल चुका है। तो आप तीन भी फॉइल यूज़ कर सकते हो, आप इसको साफ़ कर सकते हो कपड़े से, बहुत गर्म है ये। अब हम लोग इसका कटिंग करेंगे इस तरीके से, हम लोग इसका कटिंग करेंगे। बहुत गर्म है तो इस चीज़ का आप ध्यान देना, आप किसी कपड़े से पकड़ के इसका कटिंग करें। इस तरीके से आपने कटिंग करना, फॉइल को आर पार कटिंग नहीं करना, सिर्फ आधा फॉइल कटिंग करना आपने, आधा फॉइल। और इसको ना इस तरीके से रख के ना इसको मोड़ देना आपने। देखो अभी मैं किससे मोड़ता हूँ, इस तरीके से आपने इसको मोड़ देना। आप इसकी गार्निश में क्रीम भी डाल सकते हो, कोतमीर भी डाल सकते हो। और हमारा Moroccan kebab हो गया रेडी। एकदम दमदार रेसिपी, आप घर पे एक बार बनाना। आपके जो गेस्ट है, आपके जो मेहमान हैं, वो इस रेसिपी को देख के आपसे रेसिपी नहीं मांगे तो मेरा चैनल को आप अनसब्सक्राइबर भी कर सकते हो। ये रेसिपी आप अपने गेस्ट को, अपनी फैमिली के मेंबर को खिलाओगे तो बहुत ही दमदार है। और मेरा इंस्टाग्राम आईडी आया है masterchef Indian08, Instagram पर जाकर जरूर फॉलो करना और कमेंट करके बताना कैसी रहेगी रेसिपी। और इस रेसिपी को बनाते हो तो फ़ोटो खींच के मुझे इंस्टाग्राम पर ज़रूर शेयर करना मेरे साथ। और बस ये Moroccan kebab का recipe. Thank you so much, आप लोगों ने मेरी वीडियो को इतना पसंद कर रहे हो और मेरी इतना शेयर करते हो, इतना लाइक करते हो, इतना अच्छे अच्छे कमेंट करते हो, सबके लिए thank you so much. Please इस रेसिपी से, इस रेसिपी से मुझे बहुत उम्मीद है, प्लीज़ शेयर करना इस वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और कमेंट और लाइक भी कर देना। Thank you so much, bye.